आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपको बहुत बहुत स्वागत है। क्लाइमेट चेंज की सबसे बड़ी बैठक होने वाली है COP27। इससे पहले पिछले साल क्या हुआ था और कितना कमिटमेंट पूरा हुआ है। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर ली उसके बाद मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, दूसरी बात अपने बाप की भी नहीं सुनता और तीसरी बात मेरी कोई नहीं सुनता। तो COP26 एक साल बाद क्या कुछ बदला है, चलिए जानते हैं। और क्या आखिरी साल की, मतलब पिछले साल की क्लाइमेट प्लेजेस थी। बेटा सबसे पहले तो एक चीज बता दूं कि जो हमारा मेमोरी मैजिक कोर्स है ना, वो इतना शानदार है क्योंकि अब आपको सब कुछ, मतलब ज्योग्राफी का राइट लेफ्ट सेंटर याद हो जाएगा, क्योंकि ज्योग्राफी के लिए हमने जीपीएस मेथड बनाया है और इस मेथड के थ्रू हम आपको एक एक चीज याद दिला देंगे। सब कुछ आप मैप बनाना सीख जाओगे। तीन सौ रुपए का कोर्स है, ज्योग्राफी आपको कूपन कोड यूज करना है। छह नवंबर से लाइव क्लासेस होंगी, राइट। देखो कॉप क्या है, United Nation climate change conference इकतीस अक्टूबर से बारह नवंबर तक चली थी। सारे देशों ने, एक सौ चौरानवे देशों ने, और सबने हिस्सा लिया था। IPCC, intergovernmental panel on climate change, ये अपनी रिपोर्ट निकालती है। Heat waves, droughts, extreme rainfall, basic climate change. मैं आपको एक एक चीज बहुत ही सब कुछ इसमें बता दूंगा। कभी भी क्लाइमेट चेंज का लेक्चर देखना हो ये देख लेना। तो COP26 पिछले साल हुआ, United Nation climate change framework convention UNFCCC के हिसाब से चार गोल पे काम करेगा COP26। पिछले साल के ये हैं। पहले सबसे तो नंबर वन, 2050 तक नेट जीरो, यानी कि कार्बन एमिशन बिल्कुल जीरो। अभी हम नेट जीरो के और अच्छे से बात करेंगे। हमको टेम्परेचर डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक ही रखना है, दो डिग्री से ऊपर नहीं जाना है। अभी 1.1 है। और जो देश हैं उनको बोला गया कि आप आगे आइए और 2030 तक एमिशंस को कट करिए। फिर उसके बाद दूसरा, जो आपके नेचुरल हैबिटेट्स हैं और जो कम्युनिटीज हैं उनको आपको प्रोटेक्ट करना है। सारे देश मिल के काम करेंगे ताकि जो हमारे जंगल हैं, जो हमारा इकोसिस्टम है, उसको सुरक्षित रखा जा सके। पैसा भी चाहिए, सौ बिलियन यूएस डॉलर हर साल सबको देने हैं, मोबाइल फाइनेंस, मोबिलाइज फाइनेंस। तो तीसरा और आज the last and the most important, work together to deliver. सब मिटा दो, सारे बैर मिटा दो, सबसे प्यार से एक दूसरे के साथ काम करो ताकि हम अपने क्लाइमेट चेंज को बचा, मतलब क्लाइमेट चेंज को रोक सकें। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 1994 में शुरू हुआ था, सीओपी, ये 26वीं मीटिंग है COP26। तो हर साल ये होती है। तो 1994 में हुआ था और 1994 में यूएनएफसीसी के ही अंदर आता है। देखिए ये जितनी भी जो भी मीटिंग है ना कॉप की, ये यूनाइटेड नेशन के अंदर आता है। United Nation framework for climate change ये उन्नीस सौ चौरानवे में बना था। और कॉप जो है, जो भी डिसाइड होता है ये इनको इंप्लीमेंट करता है, समझ रहे हो। So COP is apex decision making authority of UNFCCC, समझ रहे हो। और ये सब कुछ करता है, क्लाइमेट चेंज को कैसे डील करना है, देशों को क्या-क्या बताना है, एवरीथिंग।
समझे आप? और उन्नीस सौ पंचानवे से हर साल ये एक बार मिलती है और लगभग एक महीने पूरी इनकी मीटिंग चलती है। एक सौ अट्ठानवे देश हैं, 198 मतलब टोटल देश 194 है, लेकिन 198 पार्टीज है, राइट। तो ये चीज है। सबसे पहले 1995 में कॉप 21 बर्लिन जनवरी में हुई थी, ठीक है। और आपको बता दूं कि जो कॉप 21 है, कॉप 1 तो आपकी बर्लिन में हुई थी, लेकिन 2015 में जो कॉप 21 हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज पेरिस में, जिसमें यह बोला गया था कि 2 डिग्री सेल्सियस के ऊपर नहीं जाना चाहिए, वो तो मतलब ऐतिहासिक रही है और उसके आईपीसीसी रिपोर्ट को तो नोबेल पीस प्राइज भी मिला था। समझ गए आप कॉप के बारे में? तो अब हम बात करेंगे कि क्या प्लेजेस हैं, what are the new pledges, what the new pledges would do. तो सबसे पहले तो हम सभी को पता है कि 2 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाना है। प्री इंडस्ट्रियल लेवल जो हमारा पहले था वैसे ही रहना है। अभी 1.1 डिग्री सेल्सियस है, कुछ भी करके, कुछ भी करके जो एवरेज टेम्परेचर है 2100 तक, 2100 तक, यानी कि इस ये जो दशक खत्म होगा, मतलब सदी खत्म होगी, 1.9 डिग्री सेल्सियस तक ही रखना है। लेकिन दोस्तों ये वही बात है, आप बोल रहे हो कि टेम्परेचर अभी 1.1 है और इसको हम 1.9 डिग्री सेल्सियस तक रखेंगे, क्योंकि 2 डिग्री हो गया तो इरिवर्सिबल है ये। अभी देख रहे हैं कि अभी मार्च में कितनी गर्मी पड़ी, हर जगह फ्लड्स, सारे देश डूबे पड़े हैं। एक चीज आप समझिए कि अगर मान लीजिए कि आप 10 सिगरेट पी रहे हो, आप मान लीजिए पहले एक भी सिगरेट नहीं पीते और आप 10 सिगरेट पी रहे हो, फिर उसके बाद आप बोल रहे हो कि चलो एक काम करते हैं, अभी मैं 6 सिगरेट पीऊंगा, तो क्या ये पैरामीटर होना चाहिए? भाई आपके लिए एक सिगरेट भी ज्यादा है, तो यहां तो 6 सिगरेट्स की बात हो रही है। सही तब होगा जब आप बोलेंगे इसको जीरो कर देते हैं, तो ये 1.9 भी बहुत ज्यादा है। ये बस इतना ही बोल रहा है कि 2 डिग्री से 1.9 कर देंगे, तो ज्यादा तो ये भी है। लेकिन अच्छी बात यह है दोस्तों कि सारे देश इसको लेके सीरियस हैं। भारत ने, आपको पता ही है, अभी भारत की भी बात करेंगे, 5 पॉइंट एक्शन प्लान दिया था। चाइना ये बोल रहा है कि भैया हम कार्बन न्यूट्रल 2060 तक हो जाएंगे। अमेरिका नंबर 1 और चाइना नंबर 2 सबसे ज्यादा कार्बन यही प्रोड्यूस करते हैं। और अमेरिका और यूरोपियन यूनियन बोल रहा है कि हम नेट जीरो प्लान 2050 तक, मतलब अपने खत्म हो जाएंगे, नेट 2050 तक जीरो, नेट जीरो प्लान्स होंगे हमारे। नेट जीरो का मतलब ये होता है कि जितनी कार्बन आप छोड़ रहे हो उतनी कार्बन आप हटा रहे हो, यानी कि बैलेंस है सब कुछ, समझ रहे हो? न्यूटन थर्ड लॉ एक तरीके से कि देखिए ये हमारी, ये हमारा एटमॉस्फेयर है और हमको पता है कि अगर बहुत सारी कार्बन इसमें प्रेजेंट होगी तो कार्बन हीट, गर्मी को पकड़ती है। तो अब हम ये, ये हमारा सरफेस है। अब धरती पे हर रात जो है आ, मस्त तरीके से हर दिन जो है वो गर्मी आती है और रात में ये गर्मी वापस जाती है, बैलेंस है। अगर कार्बन ज्यादा प्रेजेंट होगा तो इस गर्मी को भी ट्रैप करेगा। दूसरी चीज, पॉल्यूशन अगर फैलेंगे, ठीक है, अगर हर जगह तो खतरनाक गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस, जो पॉल्यूशन वाली गैसेस होती है वो फैल जाएंगी। वो क्या करेंगे, और गर्मी को बढ़ाएंगी, जिसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा, ग्लेशियर्स पिघलेंगे और हम ही को ही दिक्कत होगी, ठीक है। तो ये चीज है। तो इसीलिए सबसे पहले इसमें कार्बन को कम करना है। तो यूरोप ने यही बोला है 2050 तक नेट जीरो, यानी कि कार्बन जितनी हम छोड़ रहे हैं उतनी कार्बन हटाएंगे। अब हटाएंगे कैसे? पेड़ लगाओ, जितना ज्यादा पेड़ लगाओगे तो हम सबको पता है कि पेड़ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करता है।
फिजिकल तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, हम ऐसी मशीन बना लें जो कार्बन को ही खत्म कर दे, हैं बहुत सारे तरीके आज भी ये चल रहे हैं। अब नेशनल एमिशन प्लान्स देख लीजिए, 200 देशों ने ये एग्री किया है कि देखो बेटा, हम नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन एनडीसी, प्लेजेस को एनडीसी बोला जाता है, हम जो हैं वो क्लाइमेट को टैकल कर लेंगे, क्लाइमेट चेंज को, ठीक है। लेकिन अभी तक दोस्तों अब COP27 खड़ा है, सिर्फ और सिर्फ 24 देशों ने ही ऐसा किया है। अभी भी पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है। हमको 2 डिग्री सेल्सियस तक, हमारा टारगेट ये है कि 2 डिग्री सेल्सियस तक किसी भी हाल में नहीं पहुंचाना है। 2 डिग्री सेल्सियस पहुंचने का मतलब यह है कि खत्म, दुनिया खत्म हो जाएगी। फिर इन, दुनिया नहीं खत्म होगी, इंसान खत्म हो जाएंगे, हम रह नहीं सकते, रहने लायक धरती बचेगी नहीं, खत्म हो जाएंगे। 20-30 साल में सब एवरीथिंग विल बी ओवर, क्योंकि एक्सट्रीम इवेंट्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो 2 डिग्री सेल्सियस तक नहीं लेके जाना है। फिर उसके बाद जैसे इंडोनेशिया, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया ने 43% एमिशंस कट करेंगे, ये बोला 2030 तक। 2005 जो लेवल से 2030 तक हम कट करेंगे। भारत की आप देख लीजिए 5 प्लेजेस, हम सबको पता है कि भारत नॉन रिन्यूएबल एनर्जी पर बहुत ज्यादा फोकस करने वाला है। हम अभी भी, अब भारत भी तीसरे नंबर पे बहुत कार्बन एमिट करता है। तो अगर हम बात करते हैं तो अभी हम 80% डिपेंडेंट हैं नॉन रिन्यूएबल पे, यानी कि कोल पे, पेट्रोल पे, जो पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। तो हमारा टारगेट ये है कि 2030 तक 500 गीगावाट नॉन फॉसिल एनर्जी से, यानी कि ये न्यूक्लियर एनर्जी होगी, सोलर एनर्जी होगी, इंटरनेशनल सोलर अलायंस हमने ज्वाइन किया है, हम इतनी ज्यादा प्रोड्यूस करने वाले हैं। उसके बाद भारत अपनी आधी से ज्यादा 50% जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स है वो रिन्यूएबल एनर्जी से, वही जो अभी मैंने आपको बताया, रिन्यूएबल मतलब होता है कि जिसको आप बार बार यूज कर सकते हैं, जैसे हवा को आप बार बार यूज कर सकते हैं, विंड एनर्जी होगी, पानी आप उसको बार बार, पानी कभी खत्म नहीं होने वाला, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, सूरज हमेशा रहेगा, सोलर एनर्जी। नॉन रिन्यूएबल जो एक बार खत्म तो खत्म, जैसे कि आपका कोल हो गया, पेट्रोल हो गया, ये लिमिटेड है, खत्म हो जाएंगे ये। तीसरा, भारत जो टोटल प्रोजेक्टेड कार्बन एमिशंस हैं वो 1 बिलियन टन्स तक रिड्यूस कर देगा 2030 तक। 2030 तक भारत अपनी कार्बन इंटेंसिटी जो है 45%, पहले 35% का टारगेट था, 45%, यानी आधी से ज्यादा हम अपनी इकोनॉमी से कार्बन हटा देंगे 2030 तक। और 2070, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नेट जीरो हम हो जाएंगे। ये थोड़ा सा लेट है लेकिन हमको इतना टाइम लगेगा क्योंकि हम एक डेवलपिंग कंट्री है और ये हमारे लिए बहुत बड़ी, बहुत चिंता है। नेट जीरो मैं आपको बता ही चुका हूँ। अब चाइना का आप देख लीजिए, बीजिंग ने बोला है कि भैया देखो फिलहाल अभी हम कोई भी नई प्लेज नहीं लेने वाले, है ना। हमने पहले ही बोल दिया कि 2060 तक हम नेट जीरो चले जाएंगे, अब हमसे कुछ ना बोलना। अमेरिका ने बोला है कि ठीक है 555 बिलियन डॉलर हम रिन्यूएबल एनर्जी पे खर्च करेंगे और हम नेट जीरो 2050 तक जाएंगे। और भारत नेट जीरो कब तक जाएगा? 2070। चाइना कब तक? 2060। अमेरिका कितना? 2050। अमेरिका और यूरोपियन यूनियन। भारत ने वही कार्बन न्यूट्रल 2070 तक बोला है, ठीक है। तो मैं नेट जीरो आपको बता ही चुका हूं, अभी दोबारा मैं नहीं समझाऊंगा। ब्राजील ने अपना प्लान जो है वो सबमिट किया। ब्राजील के लिए एक अच्छी बात यह है कि लूला डा सिल्वा जो है वो राष्ट्रपति बन गए, आपको पता ही है।
बहुत ही कम मार्जिन से भैया ये इनको हराया था जेयर बोल्सोनारो। अब जेयर बोल्सोनारो ने लंका लगा दी पूरे ब्राजील की। आपको पता ही कि जो इनका कार्यकाल रहा, अमेज़न जल गए। अमेज़न के जंगलों को इतना ज्यादा डिफॉरेस्टेशन हुआ है, इतनी आग लगी है, अमेज़न को लंग्स ऑफ द अर्थ भी बोला जाता है। बीस प्रतिशत, ट्वेंटी परसेंट वो जो पूरा हमारा ग्रीनरी है और पूरा इकोलॉजिकल जो है उसका वो आ, क्या कहते हैं कि उसको मतलब वो आ, उसके पास उतना है। अब आप ये समझिए कि जब जेयर बोल्सोनारो, क्योंकि भाई वो बिल्कुल बिजनेस वाले इंसान है, कैपिटलिस्ट, एकदम कूट कूट के भरा हुआ है। अब उन्होंने बोला कि भाड़ में जाए भाई, जंगल दे दो, जमीन दे दो, पैसा आएगा, इकोनॉमी बढ़ेगी, लेकिन पूरी तरीके से इकोलॉजी डिस्टर्ब हुई है। तो ये ब्राजील के लिए अच्छी बात है कि लूला डा सिल्वा जो है वो काफी इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है। तो अब ब्राजील का थोड़ी, ब्राजील की हालत जो है वो काफी ज्यादा सुधरेगी। सत्ताईस देश और यूरोपियन यूनियन सबसे ज्यादा पॉल्यूटर है, और अब ये बोल रहे हैं कि हम अपने दो हज़ार तेईस तक टारगेट को अपडेट करेंगे। चाइना बोला देखो भाई हम दो हज़ार तीस तक पीक पे जाएंगे और उसके बाद नीचे होंगे, और अब हम आपसे पहले ही बोल रहे हैं कि अब हमको कोई भी कमिटमेंट नहीं देंगे, मतलब हमने बोल दिया, अब इसके बाद आप हमसे मत बोलिएगा। तो तीन प्लेजेस आप देख लीजिए। सबसे पहले तो डिफॉरेस्टेशन, जितना हो सके पेड़ लगाओ, और जो ग्रीन कवर जाता जा रहा है लैंड क्योंकि हमको चाहिए उसको भी कम करो। फिर ऐसे फॉरेस्ट एग्रीकल्चर और कमोडिटिकल ट्रेड, कमोडिटी ट्रेड डायलॉग, ऐसे प्रोडक्ट्स बनाओ जो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हैं, समझ रहे हो, और सबका सपोर्ट चाहिए, स्मॉल होल्डर सपोर्ट। देखिए इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है ना कि लोग, लोगों तक जब, जब तक ये बात नहीं पहुंचेगी। आप मुझे बताइए कि कितनी बार प्रधानमंत्री जी ने देश को संबोधित क्लाइमेट चेंज पे किया? नहीं किया, किसी देश, किसी नेता ने नहीं किया, किसी भी नेता ने। तो जब तक ये घर घर तक नहीं पहुंचाया जाएगी ये बात, तब तक दोस्तों टेम्परेचर बढ़ता रहेगा, ये आप बात मान के चलिए। Global forest pledge, European Union ने बोला कि वन बिलियन यूरो तक हम इतना ज्यादा पैसा जो है वो दे देंगे, और कलेक्टिवली हम बहुत ज्यादा पैसा बारह बिलियन डॉलर तक देंगे, ये बोला है। करंट स्टैटिस्टिक्स आप देख लीजिए कि अभी अगर हम बात करते हैं इस गोल को अचीव करने के लिए जो एरिया है, डिफॉरेस्टेटेड एरिया है, दस प्रतिशत हर साल वो घटता जा रहा है, मतलब उसको घटाना है, मतलब हर साल आपको टेन परसेंट कम करना है, समझ, समझ रहे हो? यानी कि जैसे डिफॉरेस्टेशन अगर हो रहा है तो उसको दस प्रतिशत तक कम करना है हर साल, है ना। अब पिछले साल देखिए सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट, बातें बड़ी बड़ी, ये कर देंगे वो कर देंगे, इतना पैसा दे देंगे, कितना करना था दस परसेंट, कितना कितना है सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट, खत्म। अमेज़न डिफॉरेस्ट सबसे ज्यादा रहा है, अमेज़न पे बहुत लैंड हो गया और पूरे जंगल काटे जा रहे हैं, बुरी हालत है। और डेटा बताता कि तेईस परसेंट से ये बढ़ गया।
इंडोनेशिया का डिफॉरेस्टेशन 2016 से स्लो रहा है। कांगो ने ये प्रॉमिस किया है कि हम अपने फॉरेस्ट सेफगार्ड्स को बढ़ाएंगे और चीज़ें सही करेंगे। अफ्रीका में हम कोशिश करेंगे कि अब कुछ भी ऐसा, अफ्रीका में भी बहुत बड़ी दिक्कत है, वहाँ पर भी जंगल जो है काटे जा रहे हैं। मीथेन प्लेज आप देख लीजिए, 119 देश जिसमें अमेरिका भी शामिल है, यूरोपियन यूनियन भी, उन्होंने बोला कि 2020, 2030 आते आते, 2030 आते आते 30% तक मीथेन एमिशन खत्म हो जाएंगे। लेकिन सिर्फ और सिर्फ अभी 15 ही देश हैं, 119 देशों में से खाली 15 देश है बस जो कोई प्लान के साथ आए हैं, बाकी किसी ने भी कोई प्लान बस बोल दिया। मैंने वही बोल दिया ना, मैं UPSC निकालूंगा, प्लान क्या है पता नहीं, भगवान भरोसे, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट मीथेन है, सी एच फोर हाइड्रोकार्बन सबसे ज्यादा यहीं से ही आता है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड देन मीथेन, ये दो गैसेस ने एकदम हालत खराब करके रखी है। ब्लैक कार्बन, नाइट्रस ऑक्साइड, बाकी ये सब आप देख ही रहे हो। और ये देख सकते हो कि कितना टेम्परेचर बढ़ा रहा है ये 1.2, अभी तो आप देख ही सकते हो कि कितना ज्यादा इन्होंने टेम्परेचर बढ़ा दिया है। 1850 प्री इंडस्ट्रियल लेवल से लेकर पूरा अभी तक का ये पूरा ग्राफ है। फिर उसके बाद वही है, क्या सोल्यूशन है? मिटिगेशन, ग्रीन हाउस गैसेस को कम करो, सिंपल सी बात है। और इसमें ये अभी जो COP27 होगी इस पे बहुत ज्यादा फोकस रहेगा। और ग्लासगो में ये फोकस रहा था कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल पे जाओ, आप रिन्यूएबल एनर्जी पे। यही कहा है कि फॉसिल फ्यूल को पूरी तरीके से क्विट कर दो, जाना ही नहीं है इसके अंदर, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। जर्मनी ने कहा कि हम नया इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे। देखिए जर्मनी, अमेरिका और कुछ और देश बोल तो दिया है, लेकिन अभी तक इनका कोई प्लान नहीं आया है, ठीक है। सबसे बड़ी तो दिक्कत यही है। फिर पैसा, पैसा भी अच्छा खासा चाहिए, तो पैसा भी तो मिटिगेशन, एडाप्टेशन और मॉनिटर के लिए तो पैसा भी चाहिए ना। तो अब यहाँ पे तो ग्लासगो में यही, पिछले साल ग्लासगो में ही हुई थी COP26 की बात हो रही है, टॉपिक से मत भटकिएगा। तो अब यही बोला था कि कम से कम 1.3 ट्रिलियन यूएस डॉलर हर साल हमको देने हैं 2030 तक। अब क्या मिले? नो। 2023 तक 100 बिलियन डॉलर आपको देने हैं। रिच कंट्रीज, गरीब देशों ने फेल हुए हैं, आपको पता है। गरीब देश, इसमें अमीर देश फेल हुए, सॉरी गरीब देश नहीं, अमीर देशों ने बहुत बड़े बड़े प्रॉमिस किए, एक ढेला नहीं दिया है, एक ढेला नहीं दिया है। अब गरीब देशों का भरोसा अमीर देशों पे उड़ गया है। जो अमीर देश है 16.7 बिलियन डॉलर शॉर्ट ऑफ टारगेट 2020। अब ये बोल रहे थे कि 2023 तक तो भूल जाओ कि ये टारगेट जो है वो मीट हो पाएगा। जर्मनी और कैनेडियन सरकार ने, जो वेल्दी कंट्रीज है, ये इन्होंने बोला कि 100 बिलियन डॉलर तक हम आपको दे देंगे। कैसे देंगे पता नहीं। ग्रीनिंग बिजनेस पे कई बहुत, बहुत ज़्यादा बात होती है कि ऐसे बिजनेस लेके आओ जो पर्टिकुलरली क्लाइमेट चेंज को टैकल करने में कामयाब रहें। जी फैन से ग्रुप बनाया गया जो कि अम्ब्रेला ग्रुप है फाइनेंशियल सर्विस के लिए। नेट जीरो एमिशंस कैसे, आप ये एक अच्छा बिजनेस है। कल को अगर मोदी जी बोलेंगे कि बड़ी मुश्किल हो रही है नेट जीरो एमिशंस कैसे, तो आपने कंपनी खोल ली एक और आप बोल रहे हो कि मैं नेट जीरो कर दूंगा, मैं पेड़ लगाऊंगा और आप मुझे कॉन्ट्रैक्ट दे दीजिए, तो वो बिजनेस की बात हो रही है, आपको पता है।
और इस ग्रुप में अभी तक साढ़े पाँच सौ मेंबर्स के करीब हो चुके हैं। इसमें सबसे जो वर्ल्ड के most leading bank, insurers, asset managers सब है, जिनके पास एक सौ पचास, डेढ़ सौ ट्रिलियन डॉलर की एसेट है। तो ये तो एक अच्छी चीज़ है। अब आप देख सकते हैं ये तो एक सौ एक सौ अट्ठारह एसेट मैनेजर्स, चौवालीस एसेट ओनर्स, तिरपन बैंक्स, ये सब इसमें आए हैं। और अभी पिछले हफ्ते ही इन्होंने जी फैंस को क्रिटिसाइज किया था क्लाइमेट एक्टिविस्ट ने कि हाँ बेटा खाली ये सब बकवास है और ये कुछ एक्चुअल में कर नहीं रहे हैं, क्योंकि पैसा बहुत ज़्यादा है लेकिन पैसे को ये खर्च करना नहीं चाह रहे हैं। और यहाँ पे जो कंपनीज फॉसिल फ्यूल्स को एक्सपैंड कर रही है उनको ये फंड दे रहे हैं बजाय कि उनको कट करने के लिए। तो यही हिसाब किताब है। अब देखिए COP27 होगा, उसमें क्या क्या कमिटमेंट्स होते हैं, देश क्या क्या बोलते हैं, देशों के लिए क्या क्या इंस्ट्रक्शंस आते हैं, वो तो बाद में ही पता चलेगा। बट फिलहाल ये लेक्चर था और हमारे Geography course को आप जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। Thank you so much.